जोहर साथ है तो रांची जिला में चोकिदार की पर्ति बहाली को लेकर अभी जो है इसका फॉम अपलाई हो रहा है और फॉम जो है इसका 25 अगस तक भरा जाएगा और इसके बाद जो है इसका चैन परक्रिया किया जाएगा तो इसका चैन परक्रिया जो है वो किस तरह से तो आई इड़स्ट आपड़नों को सब्सक्रण और जए लिखित प्रीछा, इससे इसे पहले कभी भी बीवर्षिन रहेंगे, वो आभी आपको बताएंगे, तो पहला जो है ये लिखित परिच्छा और ये कितना अंकों का लिया जाएगा तो 50 अंकों का लिया जाएगा जिसमें से लिखित परिच्छा में जो है एक तिहाई जो अभी अर्थी है उन लोगों का चेन किया जाएगा जैसे रांची जीला में जदी 311 स्विट है ना तो इ यानि देखे 3 और यहां भी 3 और यहां 9 तो सिलेक्शन होगा इसके लिए तो फिजिकल और आपका सारीरिक माप के लिए होगा तो देखे इसके बाद जो है ख़र नम्बर में क्या होगा यहां पर आएए सारिरिक माप जो भी मापदंड है जैसे जेनरल और OVC के लिए जो यहाँ पर मापदंड रखा गया है जेनरल और OVC के लिए यह हाइड जो होना चाहिए एक सो साथ सेंटिमीटर संटीमीटर और लिए हीट है, इस ए अपके पास पन चाहिए। मापदर्ड होना चाहिए तो आप इस Spum को apply किये तेक है। और यहां पर आप लिखीत परिषा जो देखरें। 50 संगों का सारीय्रिक जाही, capital जो भी पुरूस कंडिडेट है पुरूस कंडिडेट के लिए यहां पर जो सारीरिक मापदंध है वो एक मिल का यहां पर दोड रखा गया है और ये एक मिल का जो दोड है ये जिदि आप 5 मिनाट में कम्प्लीट करते हैं, एक मिल का दोड तो इसमें आपको 20 अंक मिलेगा. और जदी एही चीज आप 6 मिनट में कमप्लीट करते हो, तो इस पे आपको 10 अंक मिलेगा. तो इस तरह से फूरुसों के लिए है, एहीच जान्य एक मिल ही आपका mahilan के लिए 8 मिनट में जदी महilan कमप्लीट करती है, पाँच के लिए हैनला करेंगे इतना में 10 मिनिंट में तो यह दिया है और पुरूसों के लिए पाँच और छहां पर आपका मिनिट रखा गया है अपका सारीरिक यहां पर आईए देखें लिखित परीच्छा जो लिया जाएगा यह लिखित परीच्छा 50 अंकों की ली जाएगी लिखित परीच्छा में जीला से जीला से संभनधित समाईन गयान पूछा जाएगा तो देखें नेक्स्ट आईए और इसके बाद भासा हिंदी अंगरेजी संस्क्रीट जंजातिए भासा में देखें मुंढारी खड़िया हो संधाली छेतरिए भासा में देखें नाकपुरी, पांचपरगनिया, कुर्माली, बंगला, उर्दू, इन सब भासा में से किसी एक भासा को आपको चेयन करना होगा और उसी भासा से रिलेटेड आपको प्रसने पूछा जाएगा, तो यहाँ जीला से संबंधित समाईने ग्यान बोला है, तो जदी आपका टोटल तो देखें, एक जीके से प्रसन रहेंगे, और वो भी आपका जीला का जीके रहेगा, और दूसरा किस से रहेगा, तो भासा से सम्मनित प्रसन रहेंगे, यहाँ से आपका 50 प्रसना, और उसके बाद आगे यहाँ देखिए, उल्लेकित भासाओं में से किसी एक भासा की पर अधार पे अभियर्थी दे सकेंगे लिखित परीचा में नियूंतम 30% अंग पराफ्ट करना अनिवार्ज है जैसे देखे 50 अंग है न तो इस पे आपको नियूंतम 30% अंग लाना होगा तभी आप इस एक्जाम को पास करोगे तो मिनीमूम आपको 15 अंग यहां पर लाना ही है सफल उम्मिदवारों की सूची एक टीन की सेंखा में तियार की जाएगी अभी आपको बतायते कि इसका तिन गुना जो है रिजन निकाला जाएगा परिछा के बाद तिन गुना रिजन जो एक परस्न होंगे तो आईए आप लोग वीडियो पर बने रही है और जदी आप लोग को वीडियो पसंद आ रही है तो इसको लाइक किजिए और इसी तरह का वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सस्क्राइब भी किजिए देखिए यहां पर पहला परस्न है यहां प इस थापना कब हुई थी तो 1899 SP पे किया गया था इसको आप लोग यहां पर ध्यान दिजेगा 1899 SP कब किया गया था 1899 SP में किया गया था नेक्स्ट कोसेन आगे बढ़ते हैं यहां पर आईए नेक्स्ट कोसेन आदेगिए रांची जीले का मिखाले कहां इस्थीत है तो रांची जीले का मिखाले कहां इस्थीत है जैसे देखे बाकी सब कुछ-कुछ जीलों में आपको दिक्कत होगी जैसे आपको अगर हम देखें जेसे मुझाले का हैब नेवह थो देखिए ऐथी यहां पर राची जीले का जो लि Eff που का नाम इसाइब AUG राप आंE नहीं है एंकिज करना है है कुछ जिलों में जिलां का देखिए जीला का नाम अलग रहता है लेकिन राची जिला में ऐसा नहीं है, राची में आपको मिखाले कहा है, तो राची जिला ही मिखाले इसका है, लेक्स आईए, अब देखें यहाँ पर राची जिले में कितने अनुमंडल है, तो राची जिले में जो अनुमंडल की सिंखा है, यहाँ पर दो अनुमंडल है, क और यह क्या है बुंडू अनुमंडल, जबकि बुंडू अनुमंडल में जो परखंड की सेंखा देखिए, बुंडू, राह, सनातु और तमार, यहाँ पर चार परखंड देखने को मिलेंगे, कितना चार, और जबकि इधर आप देखे रहो, राची जो अनुमंडल जो देख तो देखे, यहाँ पर जो है, कितना परखंड है, तो चार परखंड है, और पूरे राची में अगर आपको परखंड पुछेगा, तो कितना हो जाएगा, तो अठारा परखंड हो जाएगे, कितने, अठारा, जबकि राची सदर जो अनुमंडल देख रहो, इस पर कितना प तो बरतमान समय में जो है रांची जीले में परखंड की सिंखा अभी आपको बताएं कितने परखंड हैं तो 18 परखंड यहाँ पर आप देख सकते हो यह देखें लापुंग, बेडो, माडर, चान्हों, खिलारी, बुर्मू, रातु, इठकी, नगडी, कांके, और माजी, अं राहे, सुनाहत्व, बुंडू, और तमाड तो इस तरह से टोटल यहाँ पर देखें, 18 यहाँ पर आपको परखंड की सिंखा मिलेगी, तो रांची जीले में परखंड कितने हैं, तो परखंड हो गएं कितने भाई, तो 18 परखंड हो गएं और अनुमंडल यहाँ पर कितने हैं, तो रांची जीले में, जारखंड में सबसे ज़्यादा जो अबादी है, वो रांची जीले में ही है, तो रांची जीले की कुल जो अबादी है, यहाँ पर देख सकते हैं, 29,14,23, कितना है, तो 29,00, जो है, यहाँ की जन सिंखा है, इसकी तो रांची जीले की, तो रां आज़िए, और आगे बढ़ते हैं, देखी, यहां पर, नेख्ट फोसिन, यहां पर आया है, रांची जीले की सच्छृता दर कितनी है, तो देखिए रांची जीले अभी जारखन में जो है सच्छरता है यानि जो पढ़े लिखे ज्यादा लोग है वो रांची जीले में ही आपको मिलेंगे क्योंकि देखिए यह हमारी राजधानी है ऐसा बात नहीं है लेकिन यहाँ पर ज्यादा मिलें तो यहां रांची जीले क जो सच्छता दर है वो देखे 76.06 तो बहुत ही अच्छा है यानि 75 पलस है यहाँ पर 76.06 परतिसत जो है रांची जिले की सच्छता दर है तो यह रहा क्या रांची जिले की सच्छता दर जब की जानते हो पूरे जारखन की जो सच्छता दर है ना 64.4 परतिसत ही है पूरे जार रांची जीले का जनसेंखा घनत कितना है तो रांची जीले यानि परती बर्ग किलोमेटर में रांची जीले में कितनी जनसेंखा घनत है यह पुझ रहा है परती बर्ग किलोमेटर के अंतराल में कितने लोग रहते हैं तो देखें कहीं बहुत ज्यादा भी रहते हैं कहीं कम तो पूरा छेत्र वेसेस पे इसको निकाला गया है और इसके जो है रांची जिले की जनसेंखा गनत है वो है आपका 572 याद रखिएगा क्या 572 बर किलोमेटर में जो है 572 परती बर किलोमेटर में इतना लोग रहते हैं यानि परती बर किलोमेटर में कितना लोग रहते हैं रांची जीला में पुछेगा तो 572 कितना 572 याद रखिएगा next question की और आगे बढ़ते हैं देखिए next question यहाँ पर आया हुआ है देखिए पुछ रहे है तो रांची जीला का जीले का चेत्रा फ़ल कितना है तो रांची जीला का चेत्रा फ़ल है लगवख 5000 पलस यानि 5000 बर किलोमेटर पलस याद रखिएगा तो यह देखिए आँ पर option number आपका B 5097 ब्रग किलमेटर तो इतना बड़ा छेत्र में यह आपका रॉसजिद्वर पहला हुआ कितना 5097 ब्रग किलमेटर में पूरे रॉसजिद्वर जो देख रहे हो यह आपका हुआ है चलिए अब तम लोग next questions देखते हैं next question यहाँ पर देख예요 इस है आपका रांची जीले का लिंगानुपाती कितना है तो रांची जीले का जो लिंगानुपाती लिंगानुपाती समझी होता क्या है तो देखिए रांची जीले में जो हजार कुरूस में महिलाओं की सिंखा कितनी है तो रांची जीले में अगर हम लिंगानुपाती पूछेगा कि एक हजार पुरूसों में महिलाओं की संखा कितनी है तो वो बताता है क्या लिंगानुपाती जबकि पूरे भारत का अगर हम बात करेंगे कि किस राइज की लिंगानुपाती सबसे ज्यादा है तो वो आपका किरल की लेकिन इहां पर अगर हम देखेंगे लिंगानुपाती जो है रांची जीले की कितनी है तो 1000 में कितना 949 तो इसका right answer क्या हो जाएगा 949 जबकि जारखंड में जो है लिंगानुपाती सबसे अच्छा जो है वह आपका पस्षिम सिंभूम का है तो उहां का लिंगानुपाती इससे भी अच्छा है तो रांची जीले में देखें कौन-कौन सी जन जाती जो है यहां पर निवास करती है तो उराण लोग रांची जीले में पाए जाते हैं तो यहां पर उराण लोग निवास करते हैं मुंडा भी यहां पर निवास करते है तो उप्यूक्त में से यह सभी जन जाती जो है यह रा हमिन चेत्रफ से भी यह को प्लाइग किया है तो वे इस सायद ही इस जगह पर आए हैं लेकिन तेगर में यह पर सीद है और यह चेगर ही आपका कहां है यह घुमने का ही जग्हा एक इन से य villain करब का रांसी में ही आपको यह मिलेगा तो टेगर पहाड़ी येगर आपको पुछेगा तो ये कहां है तो ये रांची में ही ये अवस्तित है नेक्स्ट आईए नेक्स्ट कोसें देखिए याँ पर जार्खन का दुसरा सबसे उचा जलपरपाद हुन्डू किस जीले में स्थीत है तो देखे जारखन का जो दूसरा सबसे उंचा जलपरपाद, तो ये जारखन का ही नहीं, ये पूरा ऐसिया महादीप का जो है न, ये सबसे बड़ा जलपरपाद भी है, तो हुन्रू जलपरपाद जो आप नाम देख रहे हो, ये जारखन का ही नहीं, बल्कि ये पूरे ऐसि 24 मिटर इसकी उचाई है और यह रांची में ही आपको मिलेगा हुंडु जलपरपाथ तो रांची से कुछ दूरी में आपको मिल जाएगा यह उधर अंगड़ा वाला जो रास्ता है ना तो उधर ही यह हुंडु जलपरपाथ मिलेगा और यह किस नदी पर बना हुआ है क्या था ठेक है अब यहाँ पर अप्सन है यह पलामू गड़वा खोटी तो खोटी तो रांची से ही बना है तो देखे रांची का जो पुराना नाम था वो था विल किसंगंज क्या नाम बता रहे है विल किसंगंज या इसको पुराना नाम और एक नाम से जाना जाता है य लेकिन देखेए आप ध्यान दखिएगा लहरदगा रांची से ही आपका काटके बना है, तो ये देखेए बिल, किशन, गंज आपका option मिल जाए, विसुनपूर मिल जाए या लहरदगा मिल जाए, ये कोई भी option मिल जाए तो आपको तीक लगा देना है, ये रांची का पुरा ब्रस्थामॉंड उसामॉंड जवी गुददानraction रांचि का रोभ यह रांची आपका धुरुआ में अंतर अश्टिया अट्डा देखने को मिलेगा और भगवार विर्सा मुंडा जो जेवी उद्दान है वो अर्मा जीवी तो यह दोनों जिए यह कहां पर अवस्थी था तो यह रांची में ही आपको मिलेगा नेक्स्ट कोसें आईए यह देखे यह तो सभी को पता होना चाहिए जारखन की राजधानी कहां है यह आपका रांची में ही वस्तित है यानि रांची ही है तो चलिए अब यह रहा आज का प्रमुक प्रस्ण और कुछ यहां पर हम लोग प्रस्ण करेंगे तो इससे पहले बत आप इसी तरह का आपको प्रस्ण चाहिए तो आप लोग वीडियो पर बने रही है नेक्स्ट कोसें की और हम लोग आगे बढ़ते हैं आप देखिए यहां पर एक कोसें आया है रांची जीला में कुल कितने पंचायत है तो देखिए रांची जीले में कुल कितनी पंचायत यह थोड़ा सा यहां पर confusion वाली थोड़ी बात है लेकिन आपको हम इस पे clear कर रहे हैं पुस्तक में अभी जो एक पुस्तक है स्परदा जहां पर अभी तक जो update पुस्तक के अनुसर आ रहा है वो 303 पंचात रांची जिले में हैं लेकिन अभी ज़दी आप net पे इंटरनेट पे आप सर्च करने जा रहे हो तो वहां पर आपको 305 दिखा रहा है लेकिन अप इंटरनेट पे जब आप सर्च करोगे न तो उसको जो है examiner जो होते हैं तो वहां पर उसको माइननता नहीं मिलती है लेकिन हाँ जदी वो कोई valid पुस्तक है तो उसका वो माइननता रखता है कभी भी जदी इस तरह का इतना सर्टिक अप्सन आ जाए तब थोड़ी सी दिक्कते हैं लेकिन हाँ जरूर है यहां पर confusion वाली बात है इसलिए हम इसको confirm नहीं कर रहे हैं लेकिन आपको एक्ची बता रहे हैं कि यहां पर इस तरह का अप्सन जदी आ गया तो अभी यह जो आप इसके नजदीक में option रहेगा ना तो उसके अनुसार क्योंकि यह सब जो है अपडेट होते रहता है थोड़ा वो तो इसलिए इसमें confirm करना थोड़ा सा मुस्किल होती है तो आप यह दोनों में से आप ठीक लगा सकते हो नेक्स्ट कोसिन देखिए यहां पर भी थोड़ा सा confusion वाली यह कोसिन है रांची जीले में कुल कितने गाउं है अब रांची जीले में जो गाउं है गाउं की सिंखा वो आपको बता रहे हैं जो पुस्तक के हिसाब से हम लोग लिखे हैं यहां पर वो आपका 1329 गाउं है लेकिन अगर आप एही चीज गूगल में भी सर्च करने जाओगे तो गूगल में आपको मिलेगा 1343 आपको गाउं देखने को मिलेगा तो यह पुस्तक के अनुसार इसको सेट किया गया है तो यह भी एक रही बात यहां पर थोड़ी सी करनी फ्यूजन जरूर है लेकिन यहां पर आप उसके नजदिक वाला जदी आ राँची जिला में कोल कितने विधां सभाजशेतर है तो राँची जिला में जो विधां सभाजशेतर है इसकी सेंख़ा साथ है। हटिया, विधाम सभा, छेत्र, और हटिया के बाद इधर आगे बढ़ेंगे तो मांडर, मांडर के बाद आगे बढ़ेंगे तो आपका हो जाएगा इधर कांके, तो कांके हो गया और कांके के बाद लास्ट में हम देख रहे हैं यह है आपका रांची इस तरह से दिखिए यहाँ पर जो विधाम सभा की जो संका है रांची जीले में यह साथ विधाम सभा यहाँ पर है तो कुन-कुन सथ तमाड़, सिल्ली, खिज्री, हटिया, मांडर, कां पर जो बच्छों की जो लिंगानु पर है बच्छों की जो लिंगानु पाथी है 998 यहाँ पर है, जबकि अभी बेसकों का जो लिंगानु पार है 494 है यानि बड़ों की जिसका 18 साल से ज्यादा उम्र है और बच्चों में यहाँ पर लिंगानुपाती 938 इसका मतलब है कि आने वाले समय में जो है रांची जिल्या का भी लिंगानुपाती डाउन जाने वाली है तो इसकी राइट रसर क्या है नेक्स्ट आईए अब यहाँ पर आईए यह इस वीडियो का लास्ट कॉस्टिन रांची जिल्या की जनसिंखा बिर्धी दर कितनी है तो रांची जिल्या की जनसिंखा बिर्धी दर कितना तेजी से रांची जिल्या की जनसिंखा बिर्धी हो रही है तो 23.93 हम नहीं है बहुत तेजी से जो है रांची जीलिया का जन सिंगा बढ़ रहा है और आप लोग को पता भी चल रहा है कि किस तरह से जो है घर मकान सब बन रहे हैं और जन सिंगा में कितनी तेजी से बिढ़ दी